Hello friends, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में 15 जून से रिलेट कुछ इम्पोर्टेंट news देखेंगे। पहला, आईआईटी रुड़की के प्रोफेसर शैलेश गणपुले को ब्लास्ट से बचने के लिए बनाए गए हेलमेट के लिए एनएसजी काउंटर आईआईटी और काउंटर टेररिज्म इनोवेटर award 2021 से सम्मानित किया गया है। डॉक्टर शैलेश द्वारा डिजाइन किया गया ब्लास्ट रेजिस्टेंट हेलमेट में कई नई तकनीकों का इस्तेमाल किया गया है, जो सैनिकों को युद्ध के समय सिर पर चोट लगने से बचाव करेगा। नेक्स्ट है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल के अस्थायी सदस्यों के तौर पर Albania, ब्राज़ील, घाना, गेबान और संयुक्त अरब अमीरात ये पाँच देश चुने गए हैं। Albania इस परिषद का पहली बार सदस्य बना है। चुने गए सभी देशों का कार्यकाल दो वर्षों का होता है। इनका कार्यकाल अगले साल एक जनवरी से शुरू होगा। सुरक्षा परिषद में पंद्रह सदस्य देश होते हैं, जिनमें पाँच स्थायी सदस्य और दस अस्थायी सदस्य होते हैं। जिनमें पाँच स्थायी सदस्य अमेरिका, फ्रांस, चीन, रूस और ब्रिटेन हैं। बाकी दस अस्थायी सदस्य में Bharat, Ireland, Kenya, Mexico, Norway, Tunisia, Vietnam, Niger, Estonia और Saint Vincent and the Grenadines हैं, जिनमें से पाँच अस्थायी सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाएगा इस वर्ष। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने आंध्र प्रदेश को jal jevvan mission के लिए तीन हजार एक सौ तिरासी करोड़ रुपए का आवंटन किया है। इस मिशन का लक्ष्य है कि सभी ग्रामीण परिवारों के घर तक नल से पानी पहुँचाने के विजन को सफल बनाना है। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत ने आंध्र प्रदेश राज्य को 2024 तक सभी ग्रामीण परिवार के घरों में नल से पानी की सप्लाई को व्यवस्था की सहायता का आश्वासन दिया है। नेक्स्ट है, फिफ्टींथ जून को विश्व भर में विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस मनाया जा रहा है। इस दिन का मुख्य उद्देश्य है कि सांस्कृतिक, सामाजिक और आर्थिक सहायता से बड़ों के साथ हो रहे दुर्व्यवहार को रोकना और लोगों में जागरूकता फैलाना है। वृद्धों को उचित देखभाल करना, जो वृद्धाश्रम में रहते हैं उनके साथ समय बिताना और उन्हें सुरक्षित महसूस कराना है। इस बार विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस का थीम है न्याय तक पहुंच।
नेक्स्ट है, नोबेल पुरस्कार विजेता अमर्त्य सेन की पुस्तक होम इन द वर्ल्ड का प्रकाशन जुलाई में पेंगुइन रैंडम हाउस के द्वारा किया जाएगा। इस बुक में उन्होंने बताया है कि कैसे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने उन्हें अमर्त्य नाम दिया था। अमर्त्य सेन की और भी कई फेमस बुक्स हैं, जैसे द आर्ग्यूमेंटेटिव इंडियन और डेवलपमेंट एज फ्रीडम है। नेक्स्ट news है, खुले में शौच मुक्त केंद्र शासित प्रदेश घोषित हुआ लद्दाख। swachh bharat mission के पहले चरण में लद्दाख को भारत में खुले में शौच मुक्त घोषित किया गया। नेक्स्ट है, वेट लिफ्टिंग में 2017 में विश्व चैंपियन रही भारत की मीराबाई चानू ने महिलाओं के उनचास किलो वर्ग में tokoy olympic के लिए क्वालिफाई किया है। tokoy olympic जो इस वर्ष होने वाला है। मीराबाई चानू महिलाओं के उनचास किलो वर्ग में दूसरे स्थान पर हैं। नेक्स्ट है, भारतीय महिला पहलवान विनेश फोगाट ने वार्सा में पोलैंड रैंकिंग सीरीज में यूक्रेन की क्रिस्टीना वेरेजा पर आठ जीरो से जीत के साथ तिरपन किलोग्राम फ्री स्टाइल में गोल्ड मेडल जीता है। इससे पहले विनेश फोगाट ने इटली के रोम में माटियो पेलिकोन इवेंट में गोल्ड मेडल जीता था। अब जानते हैं 15 जून के इतिहास के बारे में। आज ही के दिन कांग्रेस ने 1947 में 15 जून को नई दिल्ली में भारत के विभाजन के लिए ब्रिटिश योजना को मंजूरी दी थी और आज ही के दिन 1908 में कलकत्ता शेयर बाजार की शुरुआत हुई थी। तो ये था इस वीडियो का एंड। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.